Hello, good afternoon, welcome to Unacademy Sapiens. तो कैसे हो सब लोग? आज let's challenge NEET twenty twenty series start हो रहा है और जिसमें बायोलॉजी पीवाईक्यू मैं स्टार्ट करने जा रहा हूं Unacademy sapiens पे। नीट का जो डेट है अभी तो फिलहाल कोई फिक्स्ड है नहीं, है ना, तो हम लोग चैलेंज करने जा रहे हैं NEET twenty twenty का। तो तुम लोग देखो कैसा है प्रिपरेशन तुम लोगों का। मैं नब्बे क्वेश्चंस लेकर आया हूं पीवाईक्यू का। जैसे जो भी पीवाईक्यू पहले हो चुके हैं ऑलरेडी दस सालों में, मैं उसमें से वन ईयर का पीवाईक्यू उठाकर लाया हूं। टोटल नब्बे क्वेश्चंस हैं, तो हम लोग उसको ही टारगेट करने वाले हैं। और ऐसे ही सीरीज, ये वीकली सीरीज चल रहा है पूरा, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, ये सब दिन ये सीरीज चल रहा है। तो आज हम लोग इसमें जो करने वाले हैं वो पीवाईक्यू करने वाले हैं। ओके, तो जल्दी से कॉपी और पेन लेकर बैठ जाओ और हम लोग सेशन को स्टार्ट करने वाले हैं। अगर तुम्हारे पास सैंपल की है, अगर ठीक है, अगर सैंपल आंसर की है उसको लेकर बैठ सकते हो। और ये टेस्ट जो है ये तीन सौ साठ मार्क्स का होने वाला है और रैपिड राउंड चलेगा ये, तो अपने तरफ से पूरा ट्राई करना है। ओके, तो ये नीट पीवाईक्यू का टेस्ट है तीन सौ साठ मार्क्स का, ठीक है। तो मैं टारगेट कर रहा हूं कि अच्छे मार्क्स तुम ऑब्टेन करोगे। मीन्स तीन सौ चालीस प्लस तो आना ही चाहिए, मिनिमम तीन सौ चालीस, क्योंकि सारे क्वेश्चंस तुम्हारे तो देखे हुए हैं, क्योंकि सारे के सारे क्या हैं, ये पीवाईक्यू हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एक सौ चालीस प्लस बच्चे प्रेजेंट हैं अभी क्लास में, तो जल्दी से वीडियो को लाइक करो और अपने फ्रेंड्स को जितना शेयर कर सकते हो करो। तो स्टार्ट करते हैं सेशन को जल्दी। तो Siwan, Vijaya, Kirti, Saurabh, Arvind, Pranjali, Vanshika, Shruti, Ashish, Rishika, good afternoon everyone. तो चलो स्टार्ट करते हैं फिर, ठीक है। और साठ मिनट का ये सेशन है, मीन्स चार बजे तक ये सेशन चलेगा। उसके बाद फिजिक्स की भी है क्लास आज, और उसके बाद आज केमिस्ट्री की भी है। ओके, फिजिक्स प्रतीक सर लेने वाले हैं और केमिस्ट्री तमोगना सर लेने वाले हैं। ओके बच्चों, तो चलो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन तुम्हारे स्क्रीन के सामने ये रहा। पहला question, Which one of the following statement is correct with reference to enzymes? Enzymes सबने पढ़ा है बायोमोलिक्यूल्स में, उसके रेफरेंस में बतानी है। तुम्हारे पास कॉपी में नंबरिंग होनी चाहिए, वन टू थ्री फोर, अगर की है सैंपल की है तो वो भी बेस्ट है। और तुम मुझे लास्ट में बताना कितने मार्क्स आ रहे हैं। तो पहला क्वेश्चन तुम्हारे स्क्रीन के सामने ये रहा। इसमें से चार में से अगर एक करेक्ट करना है तो होलो का मतलब होता है कंप्लीट। अगर मैं बात करता हूं होलो एंजाइम के बारे में तो इसमें एपो एंजाइम भी आएगा प्लस इसमें को एंजाइम भी आएगा। मीन्स एपो एंजाइम और को एंजाइम मिलेंगे तब जाकर होलो एंजाइम बनकर तैयार होता है, है ना।
तो ये फर्स्ट क्वेश्चन था मेरे पास और ज्यादातर बच्चों के सही हैं। क्लास में दो सौ प्लस बच्चे लगभग प्रेजेंट है और सबका आंसर ए आ रहा है। शानदार यार, शानदार। ठीक है, ऐसे ही ये मोटिवेशन रहना चाहिए, है ना, लास्ट तक। ओके चलो, तो क्वेश्चन नंबर टू ये रहा। A decrease in blood pressure या volume will not cause the release of. A decrease in blood pressure or volume will not cause the release of. A decrease in blood pressure or volume will not cause the release of. सबने सुन रखा होगा नाम A N F का, सबने A N F का नाम सुन रखा होगा, एट्रियल नाइट्रीयूरेटिक फैक्टर। मुझे एक बात बता दो, ये हार्ट के कहां से निकलेगा, एट्रिया से निकलेगा या वेंट्रिकल से? जल्दी बताओ, एट्रिया से निकलेगा या वेंट्रिकल से? एट्रिया से निकलने का काम करता है, जिसका काम होता है डिक्रीज करने का। ओके, तो ए एन एफ का काम है डिक्रीज करने का ब्लड प्रेशर को। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हमेशा आते रहते हैं एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री ये रहा। Question number three, which cells of crypts of Lieberkuhn secrete antibacterial lysozyme? Which cells of crypts of Lieberkuhn secrete antibacterial lysozyme? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एन सी ई आर टी का नहीं था ये क्वेश्चन जब एग्जाम में आया तो। जल्दी से बताओ क्या लग रहा है answer. Crypts of Lieberkuhn, Paneth cell जाएगा आंसर। ठीक है, पैनेथ सेल ने क्या सिक्रीट किया, लाइसोजाइम को सिक्रीट किया। बाकी ये सब जितने भी सेल्स होते हैं ना, तो सारे के सारे सेल्स इंपॉर्टेंट हैं। और पूछा जाएगा क्रिप्ट्स ऑफ लीवरकुन का कौन सा सेल सिक्रीट करता है लाइसोजाइम, तो सिंपल सी बात हो गई, कौन से सेल, पैनेथ सेल, है ना। चलो next question number four, which of the following are not polymeric? कौन सा यहां पर तुम्हें पॉलीमेरिक नहीं लग रहा है, मींस कहीं ना कहीं वो मोनोमेरिक के फॉर्म में वो एग्जिस्ट कर रहा है। Which of the following are not polymeric? हम्म जल्दी बताओ, जल्दी से। प्रोटीन जानते हो ये पॉलीमर होता है, पॉलीसेकेराइड भी पॉलीमर होता है, लेकिन लिपिड्स पॉलीमर नहीं होते, लिपिड्स पॉलीमर नहीं होते। तो आंसर क्या जाएगा? आंसर जाएगा सी, फोर का सी। ठीक है, ये पेपर कितने का हो रहा है? थ्री सिक्सटी मार्क्स का हो रहा है। ठीक है, देखना है तुम्हें थ्री सिक्सटी में कितना ला रहे हो तुम। चलो question number five, functional megaspore in an angiosperm develops into. Functional megaspore in an angiosperm develops into. नाम सुना होगा तुमने, चार बनते मेगास्पोर, तीन डिजनरेट कर जाते हैं, बचते हैं एक। तो जो बचे हैं फंक्शनल मेगास्पोर एंजियोस्पर्म में, वो किसमें जाकर डेवलप होते होंगे? तो वो एम्ब्रियोसैक में जाकर डेवलप होते हैं। Sexual reproduction in flowering plant, N C E R T से direct question. Next question number six, Question number six, myelin sheath सबने सुन रखा होगा। Neurons myelin sheath is produced by, कौन से वो दो तरह के सेल हैं जो माइलिन शीथ बनाने का काम करते हैं, जो माइलिन शीथ बनाने का काम करते हैं? तो myelin sheath is produced by, क्या हो जाएगा आंसर? स्वान सेल और ओलिगोडेंड्रोसाइट। ये नाम एनसीईआरटी में नहीं है लेकिन इंपॉर्टेंट है। अगर हमें माइलिन शीथ बनाना है तो स्वान सेल तो आएगा ही आएगा, प्लस साथ में कौन है? ओलिगोडेंड्रोसाइट। एक मैं अपने तरफ से सजेशन देना चाहूंगा, जितने भी तुम मेजर पेपर करते हो या जितने भी माइनर पेपर तुम करते हो या टेस्ट सीरीज जो भी तुम लगाते हो, उसमें जो भी स्पेशल पॉइंट मिले ना तो एनसीईआरटी में उसको लिख लेने का कोशिश करो, क्योंकि एनसीईआरटी में बहुत जगह खाली है तो उसको तुम आराम से उसको ऑक्यूपाई कर सकते हो उससे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन, इसे revision के लिए इजी होगा तुम्हारे लिए। <coughs> सॉरी, हाँ next, attractants and rewards are required for. दुनिया में कई तरह के पॉलिनेशन होते हैं, कोई पानी से होता है तो कोई हवाओं से होता है तो कोई इंसेक्ट से होता है। किन्हें चाहिए अट्रैक्टेंट्स और रिवार्ड्स? अट्रैक्टेंट्स और रिवार्ड्स किन्हें चाहिए? इंटोमोफिली में चाहिए। Entomophily is a pollination caused by insect, ठीक है, तो बड़ी सिंपल सी चीज हो गई इंटोमोफिली, ठीक है, एक टाइप का बायोटिक पॉलिनेशन होता है। अच्छा बताओ, अगर तुमसे पूछा जाए एबायोटिक में सबसे कॉमन टाइप का पॉलिनेशन कौन है, वाटर या एयर? सबसे कॉमन अगर तुमसे पूछा जाए एबायोटिक में, जल्दी बताओ एबायोटिक का सबसे कॉमन कौन है? तो सबसे कॉमन होता है एयर। तो ये चीज याद रखना, एबायोटिक में आते तो बहुत सारे हैं, एयर भी आता है वाटर भी आता है, लेकिन सबसे कौन है? एयर है, ठीक है। Next question number eight, receptor site for neurotransmitters are present on. Receptor sites for neurotransmitters are present on. दो सौ सात बच्चे लाइव हैं यार, जल्दी से वीडियो को लाइक करो। Receptor sites for neurotransmitters are present on, किस पे प्रेजेंट रहेंगे? पोस्ट सिनेप्टिक पे। एक तो प्री सिनेप्टिक होता है, एक पोस्ट सिनेप्टिक होता है। और बताओ बीच का जो स्पेस बचता है जो नैनोमीटर में होता है, उस स्पेस को क्या बोलते हैं जिसमें न्यूरोट्रांसमीटर्स भरे होते हैं? वो जो बीच में स्पेस बच रहा है उस स्पेस को क्या बोलते हैं? सिनेप्टिक क्लेफ्ट बोला जाता है, जो बीच में स्पेस बचा हुआ है। क्वेश्चन नंबर एट आंसर है सी। चलो question number nine, coconut fruit is a, coconut fruit is a, जल्दी से, कोकोनट फ्रूट is a, शानदार, जल्दी जीविशा, रियांसी, सौम्या, जल्दी से बताओ। क्वेश्चन नंबर नाइन बहुत इजी सा क्वेश्चन है, जल्दी से बताओ।
बहुत इजी सा क्वेश्चन है। Question number nine, coconut fruit is a, चाहे मैं कोकोनट लूं, चाहे यहां पे एग्जांपल मैंगो ले सकता हूं, चाहे कोकोनट हो चाहे मैंगो हो, क्या जाएगा आंसर? ड्रूप जाएगा। अच्छा जल्दी से बताओ, कोकोनट में हम क्या खाते हैं? एपिकार्प खाते हैं, मेसोकार्प खाते हैं या एंडोकार्प खाते हैं? एपिकार्प, मेसोकार्प या एंडोकार्प? जल्दी से बताओ कोकोनट में क्या खाएंगे हम? कोकोनट में क्या खाते हैं? जैसे आम में खाते हैं ना मेसोकार्प, मैंगो सीजन चल रहा है तो बताओ जल्दी से क्या खाते हैं हम कोकोनट में? जल्दी, कोकोनट में हम क्या खाते हैं? इंडोस्पर्म खाते हैं। बच्चे यही गलतियां करते हैं, ठीक है। कोकोनट में क्या खाते हैं? इंडोस्पर्म। अरे इंडोकार्प नहीं खा सकते, इतना हार्ड होता है, नहीं खा सकते, है ना। ह्यूमंस तो नहीं खा सकते मेरे अकॉर्डिंग, है ना। तुम खा लो तो अलग बात है, लेकिन हम किन चीजों को खाते हैं? इंडोस्पर्म को खाते हैं। कई बार तुमसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। चलो question number ten, question number ten, adult human R B C are enucleated, ठीक है। Which of the following statement are most appropriate explanation for this feature? क्या लगता है हमारे आर बी सी में नहीं होते हैं न्यूक्लियस, एडल्ट ह्यूमन आर बी सी में, मिस मैच्योर आर बी सी में नहीं होते हैं, तो क्या मिस कारण क्या है? They do not need to reproduce, they are somatic cells, they do not metabolize, all their internal space is available for oxygen transport. अरे उसमें कुछ नहीं है, न्यूक्लियस की बात तो छोड़ो, राइबोसोम नहीं है, गोल्जी बॉडी नहीं है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम नहीं है, कुछ है ही नहीं। उसमें क्या चाहिए? बहुत ज्यादा ऑक्सीजन चाहिए उसमें। आंसर क्या होगा? डी, ओनली फोर। बहुत बढ़िया, शानदार। ये क्वेश्चन एन सी ई आर टी में तो नहीं है, ठीक है। अगर बात करें ये सब चीजें लिख रखी हैं एन सी ई आर टी में, लेकिन एप्लीकेशन बेस्ड जो क्वेश्चन पूछा गया वो यही था, अच्छा क्वेश्चन था। तो चलो हम एक स्टेज क्रॉस कर चुके, टोटल नाइन स्टेज हैं आज। फर्स्ट स्टेज में टोटल टेन क्वेश्चन थे और फोर्टी मार्क्स डील कर चुके हैं हम लोग। फोर्टी में कितने आ रहे हैं तुम्हारे? आउट ऑफ फोर्टी कितने आ रहे हैं जल्दी बताओ। दो सौ इकतीस बच्चे क्लास में प्रेजेंट हैं, जल्दी से बताओ भाई, जल्दी से क्या लग रहा है फोर्टी में कितने मार्क्स आए हैं? ऐसे ही टोटल नाइन स्टेज हम क्रॉस करेंगे। जो बच्चे लेट से आए हैं कोई बात नहीं, जहां से स्टार्ट हुआ है उसको करो। बहुत अच्छा, अमूल्या, श्रेष्ठा, सत्यम, रिया, तस्मिया, अर्पण, आयुषी, जितेंद्र, विजया, प्रेरणा, बहुत शानदार, शुभा, राजन, सूर्या, आकांक्षा, स्वामी, प्रताप, अरबिन, अनुपमा, अमूल्य, नितिन, दिलीप, अनाबिट, बहुत शानदार यार। ज्यादातर लोगों के फोर्टी आए हैं, फोर्टी आउट ऑफ फोर्टी, ठीक है। अगर एक गलत चला जाए ना तो माइनस वन कर लो, कई बच्चे थर्टी सिक्स बता रहे हैं, है ना, तो निगेटिव मार्किंग तो है ही। देखते हैं थ्री सिक्सटी में कितने ला रहे हो तुम। चलो अब अगले स्टेज में चलते हैं, मींस इलेवन टू ट्वेंटी में चलते हैं। Okay, next stage, question number eleven, capacitation क्या होता है? हमारे एन सी ई आर टी में नहीं है कैपेसिटेशन, तुम जानते हो चार पांच क्वेश्चन बाहर से आते हैं, उसमें से एक क्वेश्चन था। कैपेसिटेशन अकर्स इन, Capacitation जो टर्म है ना, रिलेटेड तो स्पर्म से है, लेकिन जाकर कहां होता है ये कंप्लीट, ये जाकर होता कहां है? फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट में। Okay, capacitation occurs in female reproductive tract. तो क्वेश्चन नंबर इलेवन आंसर है C. Next question number twelve, biological classification से क्वेश्चन है, पूछा गया है which of the following are found in extreme saline conditions? Eubacteria, cyanobacteria, mycobacteria और आर्कीबैक्टीरिया। जल्दी से बताओ भाई, बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन है। क्या जाएगा आंसर? आर्कीबैक्टीरिया। और इसमें भी अगर तुम्हें स्पेसिफाई करना है तो बताओ क्या करोगे तुम? अगर स्पेसिफाई करना है तो हेलोफाइल्स, अगर इसमें भी स्पेसिफाई करना है तो हेलोकोकस वगैरह आ जाएगा। तो एक्सट्रीम सलाइन कंडीशंस में ये एग्जिस्ट करते हैं। ओके, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आंसर है D. Next question thirteen, asymptote in a logistic growth curve is obtained when? Asymptote पढ़ा है ना हमने पॉपुलेशन में, ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन। जल्दी से बताओ भाई, पीवाईक्यू हम लोग कर रहे हैं अभी, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, नीट में आए हुए क्वेश्चन से गलत तो नहीं होने चाहिए। एसिम्प्टोट बराबरी का खेल चल रहा है, जहां k equal to N आ जाए, इसी चीज को हम एसिम्प्टोट कहते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। लॉजिस्टिक ग्रोथ कर्व, साइंटिस्ट का नाम याद होगा कुछ? याद आ रहा है साइंटिस्ट का नाम? बहुत बढ़िया। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन आंसर है A. Next question number fourteen गए, इवोल्यूशन का एक अच्छा सवाल जो तुमसे एग्जाम में पूछा गया, artificial selection to obtain cows yielding higher milk output represents. Artificial selection N C E R T में तीन ग्राफ दे रखे हैं, उस ग्राफ से ही क्वेश्चन है। तीन तरह के ग्राफ है ना उसमें, डायरेक्शनल, डिसरप्टिव और स्टेबलाइजिंग। तो जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ क्या लगता है तुम्हें question number fourteen, artificial selection. जल्दी से, सबका आंसर आ रहा होगा एक ही, बहुत बढ़िया, directional as it pushes the mean of the character in one direction. देखो ऐसा तो ये क्वेश्चन पूछा गया तुमसे, एक और क्वेश्चन तुमसे पूछा जाता है सेम ऐसा में ही एक क्वेश्चन आता है जिसमें इन्फेंट का वेट दे रखा होता है ना, दो किलो, ढाई किलो, तीन किलो, जो क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ था। तो दो ही तरह के क्वेश्चन बनते हैं जनरली, काउ का और एक इन्फेंट का, तो याद रखना वो। Next question number fifteen, select the mismatch. जल्दी से सिलेक्ट the mismatch. ये क्वेश्चन तुमसे मिनरल न्यूट्रिशन से पूछा गया है। फ्रैंकिया जानते हो एल्नस के साथ रिलेशनशिप है, राइजोबियम का अल्फाल्फा के साथ, एनाबेना बहुत अच्छा नाइट्रोजन फिक्सेशन के रूप में आता है, रोडोस्पाइरलम माइकोराइजा के साथ नहीं, माइकोराइजा के साथ तो बस दो ही हैं, बड़े बड़े लोगों के साथ रिश्ते हैं, किसके? फंजाई के। नाम बताओ किसके साथ रिश्ते बनाता है, एनसीईआरटी में मेंशन है, कोई बच्चा बताएगा फंजाई किसके साथ रिश्ते बनाता है? फंजाई की बात आएगी तो पाइनस का बात तो आएगा ही ना। आंसर क्या होगा? ए, जो कि मिसमैच था रोडोस्पाइरलम के साथ, इसको मैच नहीं कर सकते। Next question number sixteen, Good vision depends on adequate intake of carotene rich food. Select the best option from the following statements. जल्दी से बताओ। पाइनस, बहुत बढ़िया, पाइनस। जल्दी से बताओ, good vision depends, good vision depends on adequate intake of carotene rich food. Carotene की बात आती है, कहीं ना कहीं कोई विटामिन का चर्चा जरूर होगा इसमें। जल्दी से बताओ क्या लगता है तुम्हें? विटामिन ए डेरिवेटिव, जब कभी भी मैंने बोला है कई बार आंखों की बात आएगी विटामिन ए वाले तो सही ही होते हैं हमेशा, ठीक है। रेटिनल बिल्कुल डेरिवेटिव है, ठीक है, रेटिनल एक बिल्कुल लाइट एब्जॉर्बिंग पिगमेंट होता है, और ये चीज बिल्कुल गलत दे रखा है यहाँ पे, इनर सेगमेंट पे ये चीजें मौजूद नहीं होती है ना। तो ओवरऑल बेस्ट ऑप्शन अगर तुम देखोगे अगर यहाँ पे, तो तुम्हें लग रहा होगा ए, सी और डी, है ना, ए, सी और डी लग रहा होगा सोलह का A. Next question number seventeen, थोड़ा फास्ट करते हैं। D N A fragment separated on an agarose gel can be visualized with after staining with. D N A fragment separated on an agarose gel can be visualized after staining with. जल्दी से बताओ, कुछ नाम सुना होगा ना ऐसा, शॉर्ट में बोला करते हैं इथीडियम ब्रोमाइड, है ना। आंसर क्या जाएगा? सी जाएगा। बायोटेक का सवाल था, अच्छा सा। क्वेश्चन नंबर अठारह, ये तो बता दोगे, नाम से ही पता चल रहा होगा। हेपेटिक पोर्टल वेन है, drains blood to liver from. The hepatic portal vein drains blood to liver from. जल्दी से बताओ क्या लगता है? कहीं ना कहीं बात चल रही है हेपेटिक लीवर से, तो लीवर से कहां जाकर भेजेगा? इंटेस्टाइन में जाकर भेजेगा, ठीक है। तो hepatic portal vein, N C E R T circulatory system ये बातें दे रखी हैं, है ना। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन ये रहा, एनाटॉमी से सवाल। वैस्कुलर कैम्बियम से क्या चीजें निकलती हैं? Primary phloem, secondary xylem, periderm और फिलोडर्म। ये दोनों तो इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन जब वैस्कुलर कैम्बियम की बात आती है वहां से क्या निकलेगा? तो वहां से सेकेंडरी जाइलम निकलेगा। क्या निकलेगा? सेकेंडरी जाइलम निकलेगा। तो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन आंसर है बी। सेकेंड स्टेज का आखिरी question, question number twenty, thalassemia और sickle cell anaemia are caused due to a problem in globin molecule synthesis. जल्दी से बताओ, ग्लोबिन मॉलिक्यूल सिंथेसिस में प्रॉब्लम आ जाती है, तो करेक्ट स्टेटमेंट तुम्हें बताना है, करेक्ट स्टेटमेंट तुम्हें बताना है। कौन है क्वांटिटेटिव, कौन है क्वालिटेटिव, एनसीईआरटी में सारा दे रखा है। जिसे भी प्रॉब्लम है जल्दी से स्क्रीनशॉट लो, और जब हो जाए क्लास खत्म चार बजे तो उसको करना एनसीईआरटी से मैच करना। क्या लगता है? बिल्कुल, thalassemia is due to less synthesis, बहुत important point of globin molecules. Twenty question complete हो चुके हैं, मींस अस्सी मार्क्स का पेपर हो चुका है। बताओ जल्दी से अस्सी में कितने आ रहे हैं तुम्हारे? पेपर मैंने आज अच्छा चूज किया था जिसमें क्वेश्चंस अच्छे थे पीवाईक्यू में। जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ छोटू कितने आ रहे हैं मार्क्स तुम्हारे आउट ऑफ एटी? एटी में एटी तो आने चाहिए, ट्वेंटी के ट्वेंटी क्वेश्चंस तुमने देख रखे होंगे, है ना। Okay, Rajat, Shobha, Raj, Jivisha, Preeti, Pranjali, Akash, biology bubble, Arvind, Rishika, Amulya, Arpan, Riya, Diksha, Utkarsh, Shivani, Nikita, Anupama, Divya, show जल्दी से जल्दी से बताओ यार, एटी में एटी यार, शानदार, गजब। मैं ज्यादातर लोगों के दो सौ सत्तर बच्चे क्लास में प्रेजेंट हैं और मैक्सिमम मैं देख रहा हूं अस्सी परसेंट से ज्यादा बच्चों के जो हैं, अस्सी परसेंट से ज्यादा बच्चों के मार्क्स आ रहे हैं फुल आउट ऑफ फुल, गजब, बहुत बढ़िया। वीडियो को लाइक करो यार, वीडियो को लाइक करो जल्दी से, इतने बच्चे प्रेजेंट हो बस इतनी ही लाइक, जल्दी से लाइक करो वीडियो को, जल्दी से लाइक करो। आगे स्टार्ट करते हैं third stage, question number twenty one. Question number twenty one बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, यहाँ पे पूछा गया है, देखो क्या, the genotype of a husband and wife, husband और वाइफ का दे रखा है तुम्हारा ये, ठीक है, जैसे ये दे रखा है, इसको इस तरह से समझ लो, है ना। Among the blood type of their children how many different genotype और फिनोटाइप पॉसिबल है, कैलकुलेट करो जल्दी से। अरे तो आराम से हो जाएगा, पेन पेपर उठाना है ही नहीं इसमें, पेन पेपर उठाना है ही नहीं। जीनोटाइप कितने बन सकते हैं, तो जीनोटाइप टोटल तुम्हारे चार बन सकते हैं, चार बन सकते हैं, एक दो तो गए, ठीक है। अब बताओ फिनोटाइप कितने बन सकते हैं, फिनोटाइप तो तीन ही तरह के हो सकते हैं। बहुत बढ़िया, तो आंसर क्या आना चाहिए, चार और तीन, चार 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 और तीन, बस आंसर क्या जाएगा B. Question number twenty one answer है B. Next question number twenty two, stomatal aperture के ओपनिंग के बारे में पूछी गई है चीज, स्टोमेटल अपर्चर के बारे में पूछी गई है। एनसीईआरटी की लाइन है ये, ट्रांसपोर्ट इन प्लांट्स की। एनसीईआरटी जरूर पढ़ा करो, ये आखिरी वक्त है तुम्हारे लिए। तो which of the following facilitates opening of stomatal aperture, तो radial orientation of cellulose microfibrils in the cell wall of guard cells. अच्छा मुझे एक बात बताना, स्टोमेटल अपर्चर के ओपनिंग के बहुत सारे हैं, सबसे वैलिड कौन सा बताया जाता है, कौन सा लॉ सबसे ज्यादा वैलिड है? एक तो ये भी चलो ठीक है, ऐसे भी होता है, मैकेनिज्म है, लेकिन पूछा जाए अगर सबसे वैलिड कौन है स्टोमेटल अपर्चर के रिगार्डिंग, जल्दी से बताओ क्या लगता है। स्टोमेटल अपर्चर के रिगार्डिंग अगर तुमसे पूछी जाए सबसे वैलिड पॉइंट कौन सा है, मिस वैलिड लॉ कौन सा है, कोई भी तो बताओ, कोई तो बताओ। एक अमूल्या ने बताया है, कोई तो बताओ। बहुत बढ़िया, पोटेशियम वाली थ्योरी जो है ना वो सबसे बेस्ट थ्योरी है जिसमें इनफ्लक्स आउटफ्लक्स की बात करते हैं, बहुत शानदार है ना। तो ये क्वेश्चन आया भी हुआ एग्जाम में कि सबसे बेस्ट कौन है। ओके, दो सौ सरसठ बच्चे प्रेजेंट हैं, तीन सौ टारगेट करते हैं, है ना। जितने फ्रेंड्स को शेयर कर सकते हो कर देना। चलो क्वेश्चन नंबर तेईस, बोगनविलिया की बात आती है, उसमें कांटे होते हैं, बोगनविलिया और सिट्रस एनसीईआरटी लिखती है, तो बताओ जल्दी से ये किसका मॉडिफिकेशन है, इसमें जो कांटे तुम देख रहे हो ये कांटे किसके मॉडिफिकेशन है?
जल्दी से बताओ भाई, कांटे किसके एक्सप्लेनेशन है? स्टेम के, स्टेम के मॉडिफिकेशन होते हैं, है ना, तो कांटे इसके ही मॉडिफिकेशन है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें एग्जांपल याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया तुमसे एक्स सी टू कंजर्वेशन, जल्दी से बता दो कौन है एक्स सी टू, कौन है? एक तो hot spot, Amazon rain forest, Himalayan region और उसके बाद वाइल्ड लाइफ सफारी पार्क्स। क्या लग रहा है? वाइल्ड लाइफ सफारी पार्क्स जाते हैं ना लोग यहाँ, है ना, गाड़ियों में घूमते हैं बंद होकर, और ऊपर जितने भी देख रहे हो तुम लोग सारे के सारे क्या हैं? In situ। एक बात जल्दी से बताओ, हॉटस्पॉट कितने हैं टोटल पूरे वर्ल्ड में? बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट टोटल कितने हैं पूरे वर्ल्ड में? नॉर्मन मेयर ने नाइनटीन एटी एट में कॉन्सेप्ट दिया था। जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ टोटल कितने हैं? थर्टी फोर है ना। इंडिया में अगर बात करें हॉटस्पॉट्स कितने हैं टोटल? तीन है, याद रखना ये बात। Okay, next question twenty five, root hairs develop from the region of, total तीन रीजन होते हैं, मेरिस्टेमेटिक, एलोंगेशन, मैचुरेशन। जल्दी बताओ, root hairs develop from the region of, root hairs कहां से डेवलप होते हैं? मैचुरेशन वाले जोन से रूट हेयर्स आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर छब्बीस, एक डिजीज है caused by an autosomal primary non disjunction. हाँ, एक डिजीज है caused by an autosomal primary non disjunction is, क्या लगता है कौन सा डिजीज? डायरेक्ट एन सी ई आर टी की लाइन है, ऑटोसोमल नॉन डिसजंक्शन, क्या जाएगा answer? Down syndrome. Down syndrome. हम लोग थोड़ा रैपिड फायर कर रहे हैं, ठीक है, रैपिड फायर खेल रहे हैं, इसलिए मैं, क्योंकि सारे इजी क्वेश्चन है यार, तुम्हारे देखे हुए क्वेश्चन, इन्हें एक्सप्लेन करने की जरूरत है ही नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, ये लो, अब इसको क्या एक्सप्लेन करूं मैं? Water potential of pure water कितना होता है? Water potential of pure water कितना होता है? जीरो होता है, खत्म। Next question twenty eight, which of the following options gives the correct sequence of events during mitosis? ये एक अच्छा क्वेश्चन था जो पहले आया हुआ था, जिसने कॉन्सेप्ट पढ़े होंगे उनका ही सही जाएगा ये। Condensation, nuclear membrane disassembly, arrangement at equator, centromere division, segregation और टीलोफेज। जल्दी से बताओ। सबसे पहले क्रोमैटिन कंडेंस्ड होते हैं, कंडेंस होने के बाद न्यूक्लियर मेम्ब्रेन टूटने लगेगा और उसके बाद इक्वेटर में मेटाफेज की कहानी है और उसके बाद सेंट्रोमेयर के डिवीजन होने लगेंगे और उसके बाद एनाफेज, एनाफेज के बाद टीलोफेज की कहानी आता है। तो पहला वाला बिल्कुल करेक्ट है, है ना। तो ओवरऑल आंसर क्या है अट्ठाईस का ए। सेल साइकिल और सेल डिवीजन बहुत कंसेप्चुअल चैप्टर है, अच्छा इंपॉर्टेंट चैप्टर ये है। और बाकी वो वाले जो पॉइंट हैं पहले वाले, जैसे सब मेटासेंट्रिक, मेटासेंट्रिक, ठीक है। अच्छा तुमसे पूछा जाएगा एल शेप का कौन होता है? सब मेटासेंट्रिक, मेटासेंट्रिक, टीलोसेंट्रिक, एक्रोसेंट्रिक, चार शेप है ना, वी एल जे आई। तो बताओ जल्दी से एल शेप का कौन होता है?
जल्दी से बताओ, जल्दी से। शोभा, प्रांजलि, नसीम, रेणुका, अभिलाषा, सपना, निकिता, हमाद, मीनू, जल्दी से बताओ कौन होता है ये वीएलजेआई का? जल्दी से बताओ। वीएलजेआई होता है ना, तो मैंने पूछा है तुमसे एल, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया यार, सब मेटासेंट्रिक होगा ना। V L J I, metacentric, submetacentric, acrocentric और telocentric. On the basis of centromere ये चार होते हैं टोटल, है ना। बहुत बढ़िया, तो आंसर क्या जाएगा? ए। तो ओवरऑल ये समझ में आ रहा होगा तुम्हें। चलो next question number twenty nine, question number twenty nine, the process of separation and purification of express protein before marketing is called. Process को क्या बोला जाएगा? सेपरेशन करना, प्यूरिफिकेशन करना एक्सप्रेस प्रोटीन का बिफोर मार्केटिंग, इस चीज को क्या बोलते हैं? इस चीज को बोला जाएगा डाउन स्ट्रीम प्रोसेसिंग। इंपॉर्टेंट है ये चीज, ठीक है, डाउन स्ट्रीम प्रोसेसिंग बोलते हैं। इस प्रोसेस से मार्केटिंग के पहले चीजों को सेपरेट करते हैं और उसके बाद प्यूरिफाई करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी, ये तो पॉपुलर सवाल है ये, और यहां से क्या सिक्रीट होता है ये भी बताना मुझे, और क्या यहां से सिर्फ यही सिक्रीट होता है जो तुम बता रहे हो? फेमस तो है ही वो नाम जो सिक्रीट होता है यहां से। जल्दी से बताओ आंसर। तो तुम्हें मालूम है कि आंसर जाएगा कॉर्पस ल्यूटियम, और ये भी तुम्हें मालूम होगा प्रोजेस्टेरोन सिक्रीट होता है, लेकिन क्या ये बात सही है कि सिर्फ यहां से प्रोजेस्टेरोन ही सिक्रीट होगा? नहीं, होते सब कुछ हैं, प्रोजेस्टेरोन भी होता है, एस्ट्रोजन भी होता है, सब कुछ होता है, है ना। तो आंसर क्या जाएगा? थर्टी का बी। तीन स्टेज कंप्लीट कर चुके हो, मींस कहीं ना कहीं वन ट्वेंटी मार्क्स का पेपर हो चुका, वन ट्वेंटी मार्क्स का पेपर हो चुका, one by third paper complete हो चुका। जल्दी से बताओ तुम्हारे मार्क्स कितने आ रहे हैं अभी तक? टोटल सिक्सटी क्वेश्चंस और बचे हैं, जल्दी बताओ। सिमरन, शोभा, स्वतंत्र, निकिता, ओम, नुसरत, सक्षम, जीविशा, रेणुका, अंजलि, जल्दी जल्दी जल्दी, कितने आ रहे हैं? one twenty out of one twenty, गजब। निकिता ने गलत कर दिया, निशा ने भी, कीर्ति ने भी, जितेंद्र ने भी, ऐसे कैसे यार, कैसे गलत कर दिए तुम? रिया ने भी, ओके, अनावेत ने भी, बहुत शानदार। ज्यादातर बच्चों के one twenty out of one twenty आ रहे हैं, शानदार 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 शानदार। ठीक है, तीस क्वेश्चन कंप्लीट कर चुके हैं, third stage completed. Next stage number four, stage four का पहला question, which of the following is made up of dead cells? Dead cells के कौन बने हुए हैं यहाँ पे? कॉलेनकाइमा, फ्लेम, और इसके बाद तुमसे पूछा गया है फ्लोएम, और इसके बाद जाइलम, पैरेन्काइमा। डेड के कौन बने हुए हैं? स्क्लेरेन्काइमा होता तो डेड बोल सकते थे। जल्दी से बताओ, फ्लोएम, फ्लेम, इस दोनों में कंफ्यूज हो रहे होगे, तो आंसर क्या जाएगा? फ्लेम। बहुत इंपॉर्टेंट है ये, एन सी ई आर टी में पढ़ना, फ्लेम क्या होता है, फिलोजेन क्या होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है ये सब, ठीक है। देखो हर एक चैप्टर का ना कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट होता है। वैसे ही अगर मैं बात करूं बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन का, फंजाई वाला पोर्शन इंपॉर्टेंट है जो बच्चे बार बार छोड़ देते हैं, एक्सोजेनसली एंडोजेनसली। वैसे ही एनाटॉमी का सेकेंडरी ग्रोथ बहुत इंपॉर्टेंट है। ये गलती कभी मत करना कि जब चैप्टर को स्टार्ट कर रहे हैं तो बिल्कुल पहले लाइन से स्टार्ट कर रहे हैं। ये परफेक्ट रेसिपी कहा जाता है डिजास्टर का, समझ गए कि the living world पढ़ रहे हैं तो how wonderful is the living world, यहीं से स्टार्ट कर रहे हैं, है ना। तो ये सब चीजें नहीं, डायरेक्ट आएंगे इस पे। टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज पढ़नी है direct, flora manual monograph catalogue पढ़ना है। वैसे ही बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन पढ़ रहे हैं तो कुछ एग्जांपल्स देखने हैं, फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफ कौन है, केमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफ कौन है, इसी में तो कंफ्यूजन होता है यार। मॉर्फोलॉजी तुम रूट से स्टार्ट करते हो और तुम्हें कंफ्यूजन होता है आगे एस्टिवेशन और प्लेसेंटेशन में, तो वो टॉपिक को पढ़ना है, है ना। Next question number thirty two, an example of colonial alga. जल्दी से नाम बताओ, एग्जाम्पल कौन है? An example of colonial alga, जल्दी से। दर्शन, ऋषिका, स्वतंत्र, जल्दी से Hamad. An example of colonial alga, alga Volvox है ना, वॉल्वॉक्स है, बहुत बढ़िया। तो वॉल्वॉक्स कॉलोनियल एल्गा में आएगा। Next question number thirty three, sexually transmitted diseases के नाम दे रखे हैं, उनके साथ उनके कॉजेटिव एजेंट दे रखे हैं। जल्दी से मैचिंग मैचिंग खेलो, जल्दी से खेलो मैचिंग मैचिंग। गोनोरिया को किसके साथ मैच कराओगे? नाम सुना है ना तुमने, निजेरिया गोनोरिये। सिफिलिस का ट्रिपोनेमा पैलिडम। जेनाइटल वार्ट्स का क्या लगाओगे? H P V, human papilloma. AIDS का तो बच्चे बच्चे जानते हैं। आंसर क्या लगा रहे हो? आंसर फोर आना चाहिए तुम्हारा, ठीक है, बहुत शानदार। Question number thirty four, function क्या है कॉपर आयन का? लगाते हैं ना कॉपर के आईयूडीज, तो कॉपर रिलीजिंग आईयूडीज में कॉपर आयंस का क्या काम होता है? क्यों ना हम आयरन लगा दें, गोल्ड लगा दें, टाइटेनियम लगा दें, तो कॉपर आयंस का ही इस्तेमाल क्यों किया जाता है? कुछ तो रीजन होगा ना। कॉपर आयन क्या करते हैं? स्पर्म की मोटिलिटी को सप्रेस करने का काम करते हैं और स्पर्म की जो फर्टिलाइजिंग कैपेसिटी है उसको भी सप्रेस करने का काम करते हैं। ये कॉपर आयन का फंक्शन है। Next question number thirty five, which of the following in sewage treatment removes suspended solids? बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है sewage treatment, primary treatment, secondary treatments और फ्लॉक्स आता है इसमें टर्म, है ना, ये सब चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जल्दी से बताओ आंसर क्या लग रहा है। सस्पेंडेड सॉलिड का पहला ही प्रोसेस होता है जिसमें सेडिमेंटेशन वगैरह किया जाता है, फिल्ट्रेशन वगैरह, तो ये प्राइमरी ट्रीटमेंट में चीजें आती हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक बताना है जो हेमिकॉर्डेट शेयर करते हैं कॉर्डेट्स के साथ। हेमिकॉर्डेट शेयर करते हैं कॉर्डेट के साथ, उस इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक का नाम बताओ जल्दी से, क्या नाम है जल्दी, क्या नाम लग रहा है? फेरिंग्स विथ गिल स्लेट्स, बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा बताओ, नोटोकॉर्ड की तरह हेमिकॉर्डेट में भी कुछ होता है रूडिमेंट्री?
याद आ रहा है कुछ? जल्दी से बता दो उसका नाम। हेमिकॉर्डेट्स में भी कुछ होता है ऐसा, और न्यू एन सी ई आर टी में करेक्शन में आया है ये चीज। वो हेमिकॉर्डेट्स में वो कौन सी चीज होती है? बहुत शानदार, स्टोमोकॉर्ड कहते हैं उसे। Next question number thirty seven, ये फाइनल प्रूफ जो होता है डी एन ए का कि genetic material came from the experiments of, कि डी एन ए ही जेनेटिक मटेरियल है, प्रोटीन नहीं होता है जेनेटिक मटेरियल, ये किसने बताया? जो फाइनल प्रूफ है किसने बताया? तीन सौ से ज्यादा बच्चे लाइव हैं यार, शानदार, स्टोमोकॉर्ड कहते हैं। जल्दी से बताओ थर्टी सेवन, थर्टी सेवन हर्षे और चेज, ये तो सबको मालूम होगा, अनइक्विवोकल प्रूफ है ना, तो ये हर्षे और चेज याद रखना इंपॉर्टेंट है ये। Question number thirty eight, among the following characters which one was not considered by Mendel in his experiment on pea? Pea seven contrasting pairs ले रखे थे, total seven pairs contrasting traits थे, trichomes, seed green, pod inflated, stem tall. तुमने सब कुछ देखा होगा लेकिन ट्राइकोम्स के बारे में कभी नहीं पढ़ा होगा तुमने पूरी जेनेटिक्स में। ट्राइकोम्स मल्टी सेलुलर या यूनिसेलुलर, पहले तो मुझे ये बता दो, ट्राइकोम्स पढ़ते हैं ना एनाटॉमी में, तो जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ क्या लग रहा है, ये मल्टी सेलुलर फीचर होता है। Next question number thirty nine, plants which produce characteristic pneumatophore so vivipary belong to, कहां से बिलोंग करते हैं ये? जैसे सुंदरबन की अगर बात करें राइजोफोरा वगैरह होता है, तो जल्दी से बताओ क्या होगा। मार्शी एरियाज में हेलोफाइट्स कहे जाएंगे, ठीक है, हेलोफाइट्स, ठीक है। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था। चलो स्टेज फोर का आखिरी क्वेश्चन, ये क्वेश्चन नंबर फोर्टी, उसके बाद स्टेज फाइव में चलेंगे। The pivot joint between atlas और axis is a type of, इससे सिंपल क्वेश्चन हो सकता था क्या? तुम तो जानते हो क्या होगा, सारे किसके टाइप हैं, सिनोवियल ज्वाइंट के। तुम कितने भी ज्वाइंट पढ़े हो सारे ज्वाइंट किसके हैं, सिनोवियल ज्वाइंट के। टोटल चार स्टेज कंप्लीट हो चुका, एक सौ साठ मार्क्स का पेपर हो चुका है। जल्दी से बताओ आउट ऑफ एक सौ साठ कितने आ रहे हैं तुम्हारे, आउट ऑफ एक सौ साठ कितने आ रहे हैं, जल्दी से बताओ जल्दी। क्वेश्चन नंबर चालीस तक हो चुका, मैं स्टेज फोर भी कंप्लीट कर चुके हैं हम, स्टेज फोर कंप्लीटेड। बहुत अच्छा। ऋषिका, महवीस, क्वाजी, रमा, ऋषिका, प्रतीक्षा, रिष्णुस, वीरेंद्र, जितेंद्र, सूर्य फ्यूचर, श्रेष्ठा, सीखा, रजवाल, सत्यम, कोयल, उत्कर्षा, रिया, प्रांजलि, इफात, रियांसी, दीपक, विजया, उर्मिलेश, प्रेरणा, कोयल, नफीशा, महावीर, आशित, निकिता, श्रद्धा, प्रीति, अर्पण, विजया, रिया, हमाद, उर्मिलेश, उत्कर्ष, दर्शन, मनीषा, अंजलि, बहुत शानदार, बहुत शानदार यार, शिवानी, बहुत बढ़िया, ऐसे ही, बहुत बढ़िया, ऐसे ही, ठीक है। मेजर पेपर तो कम से कम लगाया करो अब एग्जाम में जितने भी दिन बचे हो, पोस्टपोन्ड हो या ना हो हमें उससे मतलब नहीं है, है ना। अपने तरफ से एफर्ट्स लगानी है, डेली एक मेजर पेपर तो बनना चाहिए, है ना। मैं शाम में पेपर भी ले रहा हूं, जैसे आज तुम शाम में पांच बजे एक मैं मेजर पेपर लेकर आ रहा हूं, वो भी मेजर पेपर तुम देख दे सकते हो, है ना। टोटल नाइंटी क्वेश्चन बिल्कुल फ्रेश होंगे आज शाम पांच बजे। Next question number forty one, stage number fifth में हम आ चुके हैं, थ्री ट्वेंटी थ्री बच्चे लाइव हैं। जल्दी से बताओ क्वेश्चन नंबर इकतालीस, फोटोसिंथेसिस पढ़ते हैं ना, उसमें आखिरी के दो पेज बड़े इंपॉर्टेंट हैं, फैक्टर्स अफेक्टिंग फोटोसिंथेसिस, वहीं से तो ये लाइन है। बोला गया है इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन है। Increasing atmospheric C O two concentration, बिल्कुल इनहेंस कर देगा सी ओ टू फिक्सेशन रेट को एक हद तक। C three plant respond to higher temperature with enhance photosynthesis, C four lower, गलत दे दिया, अपोजिट दे रखा है। आंसर क्या जाएगा? आंसर होगा B. Next question number forty two, D N A fragments are, D N A fragments are, जो लोग आंसर बता रहे हैं वो ये भी बताना, डी एन ए में पॉजिटिव या नेगेटिव जो भी होता है वो किसके चलते होता है। डी एन ए फ्रैगमेंट्स are, जल्दी से बताओ, ये तो पता है ना तुम्हें नेगेटिवली चार्ज होता है, नेगेटिवली चार्ज होता है, तो जल्दी से बताओ D N A fragments negatively charge किसके चलते? बहुत बढ़िया, कई बच्चे बता रहे हैं किसके चलते, फॉस्फेट के चलते। मुझे एक बात बताना, डीएनए नेगेटिव चार्ज है, हिस्टोन पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है, तो हिस्टोन पॉजिटिव है तो पॉजिटिव किसके चलते होगा ये? बेसिक एमिनो एसिड के चलते या एसिडिक एमिनो एसिड के चलते? अगर बेसिक है तो नाम क्या, एसिडिक है तो नाम क्या? हिस्टोन का नेचर पॉजिटिव होता है तो नाम क्या रहा होगा? जल्दी से बताओ। ये सब क्वेश्चन अच्छे बनते हैं सब और आते हैं एग्जाम में हमेशा। बेसिक, और बेसिक में कौन? लाइसिन और आर्जिनिन। एन सी ई आर टी लिखती है ना, इनके अमाउंट भी ज्यादा होते हैं, rich in lysine and arginine. Molecular basis of inheritance, बहुत शानदार है ना। बेसिक के चलते वो चीज होता है, एसिडिक वहां पे, क्योंकि एसिडिक के चलते तो निगेटिव नेचर आती है। Next question number forty three, which of the following components provide sticky character to the bacterial cell? Sticky character कौन देने का काम कर रहा है, कौन चिपकाने का काम कर रहा है? तो ये तो बच्चे बच्चे जानते हैं, ग्लाइकोकैलिक्स, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन तो ऐसे ही हटा दो, बाहर में ग्लाइकोकैलिक्स, उसके बाद सेल वॉल, उसके बाद प्लाज्मा मेम्ब्रेन, है ना। Next question, question number forty four, pancreatic juice के जो भी एंजाइम के कंपोजिशन होते हैं उनके नाम बताने हैं। Which of the following options best represent the enzyme composition of pancreatic juice? आम लीची ट्राई करना, कुछ ऐसे ट्रिक बताया है मैंने, याद आ रहा होगा तुम्हें, ठीक है। तो आंसर क्या आएगा? आंसर आएगा लाइपेज, अमाइलेज, ट्रिप्सिनोजेन, प्रोकार्बोक्सीपेप्टाइडेज, है ना। तो डायरेक्ट ये टिप पे होना चाहिए, pancreatic juice, intestinal juice, digestive juice, ये सब सारे नाम, है ना। एक छोटी सी पतली सी कॉपी बनाए होगे शायद तुम, मैंने कई बार बोल रखा है, और उसमें जो भी चीजें याद करने की हैं, जैसे मैं तुमसे डायरेक्ट पूछ दूं अगर कि मार्केंसिया है तो लीवर वर्ट में आएगा या मॉसेस में, तो पता होना चाहिए लीवर वर्ट में आएगा। मॉसेस अच्छे या लीवर वर्ट अच्छे, in respect to spore dispersal, हर चीज में मॉसेस मॉसेस अच्छे हैं। फुनेरिया, पोलिट्राइकम, स्फैग्नम, तो डायरेक्ट याद होना चाहिए ये सब। चलो नेक्स्ट फोर्टी फाइव बोला गया है एक्वेटिक मैमल्स का करेक्ट कंपोजि करेक्ट कॉम्बिनेशन कौन है? Which among these is the correct combination of aquatic mammals? तो एक्वेटिक मैमल, कई बच्चे इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं, व्हेल डॉल्फिन तो मछली है, ना ना ना, वेल डॉल्फिन सील ये तीनों एक्वेटिक मैमल्स के कैटेगरी में आते हैं। ट्राइगोन तो अलग हो गया, स्टिंग रे तो मछलियों में आ गई, ये भी मछलियों में आ गई है ना, शार्क कैरकैराडॉन ये सब मछलियों में आ गया सब। चलो next question number forty six, fruit and leaf drop at early stage can be prevented by the application of. कई बार ऐसा होता है कि फूल ये सॉरी फ्रूट जो है ये लीफ वगैरह पहले ही झड़ जाते हैं, क्या दोगे तो नहीं होगा ये चीज, एनसीईआरटी के लाइन है ना डिट्टो। हाँ आंसर क्या जाएगा? आंसर जाएगा auxin. Fruit and leaf drop at early stage can be prevented by the application of auxins. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टी सेवन, ये मेल फ्रॉग्स में स्पर्म का रूट बताना है कि स्पर्म की पैसेज कैसे कैसे होती है। थोड़ा सा ह्यूमन से रिलेट करो तो चीजें कहीं ना कहीं कर पाओगे, है ना। ऐसे क्वेश्चन छोड़कर नहीं आने चाहिए। और बहुत इजी सा क्वेश्चन है। सबसे पहले तो स्टार्ट तुम टेस्टिस से ही करोगे, सब में वही कहानी दे रखी है। टेस्टिस के बाद वासा इफ्रेंसिया, फिर उसके बाद किडनी से होते हुए Bidder's canal, then urinogenital duct और फिर क्लोएका। क्लोएका तो इतना इंपॉर्टेंट एम्फीबियंस का फीचर ही होता है क्लोएका। जल्दी बताओ क्लोएका में कितने पाइप आकर मिलते हैं? क्लोएका में कितने पाइप आकर मिलेंगे? जैसे होता है ना एलिमेंट्री कैनाल मिलता है, रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट मिलता है, तो टोटल कितने होते हैं? टोटल कितने? टोटल तीन होते हैं, इंपॉर्टेंट हैं एम्फीबियंस में क्लोएका जाकर पढ़ना है ना, बाहर आकर खुलते हैं सारे। Forty eight, in case of a couple where the male is having a very low sperm count, which technique will be suitable for fertilization? Sperm count ही बहुत कम है तो बताओ जी I F T या ए आई या आई सी एस आई या आई यू टी, क्या होगा इसमें? आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन करवाया जाएगा जब स्पर्म काउंट लो होगा। N C E R T chapter number four reproductive health, उसकी जो आखिरी पेज है ना इनफर्टिलिटी वाली, एक क्वेश्चन तो आता ही आता है। कुछ कुछ पेजेस फिक्स हैं यार, जैसे इनफर्टिलिटी के वो आखिरी पेज वो फिक्स होता है। Class twelfth N C E R T page number one eighty three, सारे जितने भी नाम है मोनास्कस पुरपुरियस वगैरह आता ही क्वेश्चन है, कोलेस्ट्रॉल लोअरिंग एजेंट वगैरह जो भी स्टैटिन्स वगैरह है वो एक क्वेश्चन आता है उसमें से। कुछ कुछ मतलब फिक्स होते हैं। पॉलिनेशन एक छोटा सा टॉपिक, एक क्वेश्चन आएगा ही, क्लिस्टोगैमी गैस्मोगैमी सब आते हैं क्वेश्चन, है ना, तो इस पे थोड़ा सा ध्यान ज्यादा देना। Next question number forty nine, question number forty nine, which ecosystem has the maximum biomass? Maximum biomass किसके पास? बायोमास कहीं ना कहीं एरिया से करते हैं रिप्रेजेंट, और एरिया में बायोमास, अच्छा बायोमास में ड्राई लेते हैं या वेट लेते हैं? ड्राई वेट लेते हैं या वेट वेट लेते हैं?
ड्राई लेते हैं या वेट लेते हैं बायोमास में? आंसर तो सबको मालूम होगा कि फॉरेस्ट इकोसिस्टम ही आएगा, लेकिन ड्राई या वेट हमेशा जब भी लेंगे ना तो हमेशा लेंगे ड्राई वेट, क्योंकि ड्राई वेट एक एक्चुअल वेट होता है, कोई इसमें चेंज नहीं होता, हमेशा क्या होता है, कांस्टेंट होता है। जैसे मानो तुमने अभी वजन करवाया अपना, है ना, तुम्हारा आ रहा है मानो हंड्रेड के जी, ठीक है, सब हंड्रेड के जी के हो गई तुम लोग, है ना, हंड्रेड के जी के हो। मानो तुमने जस्ट अभी पानी पी लिया एक लीटर, तो एक लीटर पानी पियो तो वन जीरो वन हो जाएगा ना, तो वो एक्चुअल वेट कहाँ हुआ, वो तो तुम्हारा सिंपल सा चेंज हो रहा है ना वेट बस। तो वो चीज ड्राई वेट जो होता है वो एक्चुअल वेट होता है। बॉम्ब कैलोरीमीटर में सुखाने का काम करते हैं कोई भी टिश्यू को, और उसके बाद ड्राई वेट निकालने का काम करते हैं। चलो लगाओ फिफ्टी, फिफ्टी लगाओ छोटू जल्दी से। Lungs are made up of air filled sacs. The alveoli, they do not collapse even after forceful expiration because of, because of, जल्दी बताओ जल्दी। हम्म श्रेष्ठा ने आज ही वेट करवाया हंड्रेड के जी का। हाँ जल्दी बताओ कि क्या आएगा, I R V, tidal volume, expiratory reserve volume और रेजिडुअल वॉल्यूम। जल्दी से, जो फिर भी रह जाए रेजिडुअल वॉल्यूम, डेटा बताओ, कोई कोई बच्चा डेटा बताओ इसका कितना एम एल, डेटा बताओ छोटू, डेटा बताओ, हम्म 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 डेटा बताओ। ट्वेल्व हंड्रेड एम एल, इसके कारण ही कोलैप्स नहीं करता। चलो पांच स्टेज कंप्लीट हो चुके हैं, फाइव स्टेज कंप्लीटेड। तो जल्दी से बताओ, जल्दी से छोटू कितने आ रहे हैं? पचास क्वेश्चन में दो सौ मार्क्स का कंप्लीट हो चुका है पोर्शन। दो सौ मार्क्स में कितने आ रहे हैं? दो सौ मार्क्स में कितने आ रहे हैं? जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी बताओ कितने आ रहे हैं। सत्यम त्रिपाठी, अभिलाषा राय रे, विष्णु प्रिया चौहान, आयुषी, कविता, मोहित, प्रताप, कोयल, हितेश, रोशन, अनबेट, नफीशा, अमन, जया, अमूल्य, इफाद, जितेंद्र, मोहम्मद, रिया, स्वास्तिक, मिहिका, ऋषिका, हितेश, अमूल्या, मानसी, कीर्ति, अना, प्रियांशी, शेखा, अकलोक, अमूल्य, विजय, यतीन, उर्मिलेश, निकिता, शोभा, शौमी, लक्ष्य, दीपक, अंजू, अमूल्य, राज, दर्शन। बहुत शानदार, लगभग ज्यादातर लोगों के आ रहे हैं दो सौ। तुम लेट से भी आए ना कोई बात नहीं, तुम लेट से भी आए ना कोई बात नहीं, तुमने जो किया ना वो पेपर परफेक्ट करना है, है ना। और एग्जाम का जो टाइमिंग है ना जनरली टू टू फाइव होता है, तो इस समय सोने का काम मत करो, है ना, तो इस समय जागते रहो। पांच स्टेज कंप्लीट हो चुके हैं, दो सौ मार्क्स में fifty questions. Next question number चलते हैं हम लोग फिफ्टी वन पे। Fifty one, presence of plants arranged into a well defined vertical layers depending on their height can be seen best in। ऐसे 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 जंगलों में होता है ना, ऐसे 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 लाइट के बेसिस पे चीजें होती हैं, तो कहां ऐसा देखने को मिलता है तुम्हें? Can be seen best in, जहां तुम्हें लगभग चार से पांच स्ट्रेटा देखने को मिल सकते हैं, ये चार से पांच लेयर देखने को मिल सकते हैं। आंसर क्या जाएगा?
Tropical rain forest, तभी तो इसे कहते हैं ना मल्टी स्टोरीड फॉरेस्ट। बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर बावन, करेक्ट पूछा गया है तुमसे, करेक्ट पूछा गया। बच्चे कंफ्यूज होते हैं इसमें, इस वाले क्वेश्चन में। जल्दी से बताओ, which of the following statement is correct? Correct statement तो एक ही लग रहा होगा। The ascending loop of limb of loop of Henle is permeable to water. किसके लिए परमेबल है? वाटर के लिए परमेबल होता है। चलो next question number fifty three, Alexander von Humboldt described for the first time, Alexander von Humboldt described for the first time laws of limiting factor, species area relationship, population growth equation और इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी। इन्होंने क्या बताया? स्पीसीज एरिया रिलेशनशिप। जैसे जैसे एरिया बढ़ाते चले जाओगे स्पीसीज और भी बढ़ती चली जाएंगी, टू अ लिमिटेड एक्सटेंट तक ये चीजें होंगी। जल्दी से बताओ, law of limited factor, law of limiting factor किसने दिया? लॉ ऑफ लिमिटिंग फैक्टर किसने दिया और कब दिया? किसने दिया और कब दिया? किसने दिया और कब दिया? जल्दी से बता दो। ब्लैकमैन ने दिया नाइनटीन ओ फाइव में। बहुत शानदार। Next question number fifty four, zygotic meiosis is characteristic feature of. Zygotic meiosis क्या देखना चाहिए इसमें? क्या हम एल्गी को देख लें? बताओ कौन है एल्गी? फुनेरिया नाइन, और ऊपर से कौन सा? क्लैमिडोमोनास। ग्रीन एल्गी की चर्चा होगी जाइगोटिक मियोसिस में, है ना? तो सिंपल सा चीज क्या चला गया? क्लैमिडोमोनास। पॉपुलर क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पचपन, ये एक अच्छा सा क्वेश्चन था, ये एक अच्छा क्वेश्चन था जो एग्जाम में आया हुआ। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। चलो जल्दी से बता दो, if there are nine triple nine bases in a, in an R N A that codes for a protein with three thirty-three amino acid and at the base at position nine zero one is deleted such that the length of the R N A becomes uh, nine nine eight, how many codons will be altered? कितने alter कर जाएंगे? जल्दी से बताओ कितने alter कर जाएंगे। अब देखो ना, सिंपल से अगर थोड़ी सी दिमाग लगाओगे, पूछा गया कितने कोडोन ऑल्टर कर जाएंगे, ठीक है, तो तुम्हारा आंसर कहीं ना कहीं आ रहा होगा थर्टी थ्री आ रहा है सबका थर्टी थ्री, क्योंकि यहीं से देखो ना ओवरऑल ट्रिपल नाइन आ जाएगा ना, न, ए, जैसे मानो कि यहां तक तो सही है, चलो ठीक है, नाइन हंड्रेड तक तो सही चल रहा है, उसके बाद का तो सारा खेल ही खत्म हो गया ना, तो ओवरऑल आंसर क्या जाएगा, thirty three codons will be altered. सही है यहां तक? चलो भाई बहुत बढ़िया। Next question number fifty six, flowers which have single ovule in the ovary and are packed into inflorescence are usually pollinated by. तुम्हें बताया है मैंने कि कैरेक्टरिस्टिक कैसे होते हैं, जल्दी से बताओ कैरेक्टरिस्टिक कैसे होते हैं, जल्दी से बताओ क्या लग रहा है तुम्हें, Flowers which have single ovule, wind के कैरेक्टरिस्टिक होते हैं। एनसीईआरटी ने कैरेक्टरिस्टिक दिया है विंड वाले का, वाटर वाले का, इंसेक्ट वाले का, वो कैरेक्टरिस्टिक एक बार जरूर देखना। चलो next fifty seven, fifty seven transplantation of tissues. मुझे तो लगता है ये वर्ड देखकर ही तुम बता दियोगे ट्रांसप्लांटेशन, तो कौन जाएगा आंसर। ऑटोइम्यून रिस्पॉन्स होगा नहीं, ये होगा नहीं, एच I R होगा नहीं, सी एम आई होगा, सेल मेडिएटेड इम्यूनिटी है ना, सेल मेडिएटेड इम्यूनिटी। तो ओवरऑल आंसर क्या जाएगा, ए। चलो next question number fifty eight, question number fifty eight, life cycle of Ectocarpus and Fucus respectively are. Life cycle of Ectocarpus, Fucus respectively are. E P के सुने हो नाम, एक्टोकार्पस, पॉलिसिफोनिया और केल्प्स, ये सब हैप्लोडिप्लॉन्टिक के कैटेगरी में आते हैं। और फ्यूकस तो फेमस ही है डिप्लॉन्टिक के लिए। फ्यूकस ही क्या, जितने भी ब्राउन एल्गी हैं सब हो सकते हैं ना। तो ओवरऑल ट्रिक भी बताया था मैंने तुम्हें, सेल्फ डिफेंस है ना, तो ये ब्राउन एल्गी का ट्रिक हो गया। तो ये ब्राउन एल्गी का ओवरऑल ट्रिक है तुम्हारे सामने, ठीक है। सार्गैसम, एक्टोकार्पस, लेमिनेरिया, फ्यूकस और डिक्टियोटा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखेंगे कौन डिप्लॉन्टिक कौन हैप्लॉन्टिक। चलो next question number fifty nine, question number fifty nine, एक जीन है whose expression helps to identify transformed cell is known as. A gene whose expression helps to identify transformed cell is known as is known as selectable marker. ये इंपॉर्टेंट है, ये इससे ही तो पहचानने का काम करते हैं। चलो next sixty, a dioecious flowering plant prevents both. ये लाइन सबको कंफ्यूज करती है। डायोशियस फ्लावरिंग प्लांट है मींस अलग अलग है, डायोशियस है अलग अलग है, प्रिवेंट किसको करेगा? सोचो ना, अगर सेम प्लांट में होता तो ऑटोगेमी को प्रिवेंट करता है, तो अलग अलग है तो ऑटोगेमी को तो करेगा ही करेगा, प्लस इसमें गिटेनोगेमी भी नहीं होगा। ये जीनोगेमी का केस हो गया ना, अलग अलग में चल रहा है ना, अलग अलग प्लांट स्पीसीज में चल रहा है ये, तो ऑटोगेमी एंड गिटेनोगेमी दोनों को प्रिवेंट करने का काम करेगा। छह स्टेज कंप्लीट कर चुके हैं हम लोग, मींस कहीं ना कहीं दो सौ चालीस मार्क्स हो चुका। दो सौ चालीस में कितने? तीन सौ उनतीस बच्चे प्रेजेंट हैं। जल्दी से बताओ दो सौ चालीस में कितने, जल्दी से दो सौ चालीस में कितने आ रहे हैं? शिखा, प्रेरणा, कविता, वगीशा, गिरिराज, अंजलि, उर्मिलेश, नेहा, मिलन, दर्शन, निकिता, हबीब, स्नेहा, कुलेश्वर, सत्यम, दर्शन, राज, श्रेष्ठा। दो सौ चालीस में दो सौ चालीस, गजब। वैसे तीन सौ साठ और मैं तीन सौ साठ तो मुझे लग रहा है कोई ना कोई तो जरूर लाएगा, है ना, कोई ना कोई क्या, ज्यादातर बच्चे हैं यहाँ पे। बहुत बढ़िया, दो सौ चालीस में दो सौ चालीस, बहुत बढ़िया। पीवाईक्यू तो टिप पे होनी चाहिए, है ना। दो हज़ार नौ से लेकर दो हज़ार उन्नीस तक का जो पीवाईक्यू है ना, बिल्कुल टिप पे होना चाहिए, है ना। मीन्स तुम बता दो हाँ इसका ये होगा यार, इसका ये होगा, आराम से ऑप्शंस भी तुम डिफ्रेंशिएट कर पाओ कि ये क्यों, ये क्यों, ये क्यों। चलो इकसठ, Sixty one, three forty five बच्चे प्रेजेंट हैं क्लास में। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन तुम्हारे सामने पूछा गया है, which statement is wrong for Krebs cycle, which statement is wrong for Krebs cycle. ठीक है, तो जल्दी से बताओ आंसर क्या होना चाहिए था यहाँ पे कि the cycle starts with condensation of acetyl group with pyruvic acid to yield citric acid. क्या होना चाहिए था बताओ जरा, क्या होना चाहिए था आंसर? तो सबको मालूम है सी, कि क्रेब्स साइकिल के लिए हाँ यही चीज गलत है। मैं लास्ट में बताऊंगा ये कौन से ईयर का पेपर था, पहले लगा लो तुम पहले। हाँ, तो पूछा गया क्रेब्स साइकिल में तुम्हें कौन सी चीज गलत लग रही है, क्या होना चाहिए था? आंसर तो सबका आ रहा है कि हाँ हाँ भाई सी होना चाहिए, लेकिन तुम्हें क्या लगता है वहां पर क्या चीज गलत दे रखा है? एक चीज के कारण वो पूरी की पूरी गलत हो गई, जल्दी से बताओ। अरे छोटू O A A oxalo acetic acid होगा ना, ठीक है, वहां पर तो गलत दे रखा है। ठीक है, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बासठ तुम्हारे सामने ये रहा। Sixty two, P E P P E P is the primary C O two acceptor in. ये सब मुफ्त के सवाल होते हैं ना, ये सब जो क्वेश्चन है मुफ्त के क्वेश्चन है। P O P E P is the primary C O two acceptor in C four plants. ठीक है, मतलब सी फोर प्लांट्स भी नाम तुमसे पूछा जाए तो एग्जांपल टिप पे होना चाहिए। जल्दी से बता दो एग्जांपल, सी फोर प्लांट्स की एग्जांपल बता दो जो एनसीईआरटी देती है। सी फोर प्लांट की एग्जांपल कौन कौन है, जल्दी से सिक्सटी थ्री में आ जाओ, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ भाई, जल्दी से, क्या लग रहा है? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, इसका लगाओ आंसर जल्दी से, क्या लगता है? Question number sixty three, question number sixty three, hmm maize, बहुत अच्छा। सॉर्गम को तो भूल ही गए तुम लोग, मेज, सॉर्गम और शुगर केन, बहुत बढ़िया। Question number sixty three, the lagging strand away from the replication fork, बहुत फेमस है ये ओकाजाकी फ्रेगमेंट, ओकाजाकी फ्रेगमेंट बहुत ज्यादा फेमस है ये। Next question number sixty four, question number sixty four, most abundant पूछा गया कौन सा आरएनए? इतने सारे आरएनए तुमने नाम सुने हैं, इतने सारे आरएनए तुमने नाम सुने हैं, तो जल्दी से बता दो कौन सबसे ज्यादा अबंडेंट होता है, सबसे ज्यादा कौन है? आरआरएनए है। बताओ जरा इसका रिलेशन कौन से सेल ऑर्गेनेल के साथ है, कौन से सेल ऑर्गेनेल के साथ इसका रिलेशन है आरआरएनए का? मिस राइबोसोमल आरएनए, जहां राइबोसोमल के सब यूनिट्स बनते हैं, means larger sub unit and smaller sub unit कहां बनते हैं? ये न्यूक्लियोलस याद आ रहा है, जिसमें मेम्ब्रेन नहीं होता, स्फेरिकल होता है। एनसीईआरटी लिखती है ना, larger and more nucleoli are present for active protein synthesis, वही तो है ये। बहुत बढ़िया, चलो next sixty five, G N R H gonadotropin releasing hormone, एक हाइपोथैलेमिक हार्मोन है, रिप्रोडक्शन में जरूरत पड़ती है इसकी, रिप्रोडक्शन में जरूरत पड़ती है। एक्ट्स ऑन, किस पे काम करेगा ये? एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड पे काम करेगा और वहां से रिलीज करवाएगा एल एच और एफ एस एच। पढ़ते हैं ना फीडबैक मैकेनिज्म, फीडबैक मैकेनिज्म तुमने पढ़ा होगा रिप्रोडक्शन में भी, वहां पे भी बताया जाता है, और एंडोक्राइन सिस्टम में तो है ही ये, ठीक है।
चलो छोटू, next question number sixty six, what is the criterion for D N A fragments movement on agarose gel during gel electrophoresis? Movement क्या होता है ये बताना है तुम्हें। मूवमेंट क्या होता है, ये तो बड़ा सिंपल सा चीज है, जल्दी से बताओ। और वीडियो को लाइक करो यार, वीडियो को लाइक करो, अभी तुम जस्ट आए हो, वीडियो को लाइक करो, वीडियो को जल्दी से लाइक करो। पीवाईक्यू कर रहे हैं, let's challenge NEET twenty twenty का ये सीरीज चल रहा है जिसमें हम अभी बायोलॉजी कर रहे हैं। इसके बाद केमिस्ट्री है जो तमोगना सर लेने वाले हैं। The smaller the fragment size, the farther it moves. Next question number sixty-seven. Hypersecretion of growth hormone in adults does not cause further increase in height because, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, hypersecretion of growth hormone in adults। एक बार अच्छा क्वेश्चन आया था ये, जब एग्जाम में क्वेश्चन आया तो करीब आज से लगभग तीन साल पहले, तो एक अच्छा क्वेश्चन था जिसका एनसीईआरटी में कोई चर्चा नहीं है, जिसने बायोलॉजी अच्छे से पढ़ी होगी कॉन्सेप्ट के साथ उसने किया होगा ये, क्योंकि एपिफाइजल प्लेट्स क्लोज हो जाते हैं एडोलेसेंस में। बोन में पढ़ाया जाता है एपिफाइजल प्लेट क्या होता है, तो एपिफाइजल प्लेट क्लोज हो जाते हैं इसलिए ग्रोथ नहीं हो पाता। Question number sixty eight, D N A replication in bacteria occurs, D N A replication in bacteria occurs within nucleolus, कहानी होती ही नहीं न्यूक्लियोलस की उसमें। चलो आप बता दो जल्दी से, prior to fission, binary fission के पहले ये काम होता है। एक बात बताओ, बैक्टीरिया में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है या नहीं होता है? बैक्टीरिया में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है या नहीं होता है? एनसीईआरटी तो लिखती है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में कुछ कुछ, नहीं होता है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जैसा है, है ना। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पहली बार क्योंकि प्रोटिस्टा में ही आया था। जल्दी से बताओ, रूपेश, श्यामलाल, वीरेंद्र, आकांक्षा, महावीर, सूर्या। देखो ये क्वेश्चन एक बार पीरियड पूछ लिया गया तो बच्चे बच्चे जानते हैं सेवन ईयर के बारे में, लेकिन ये किसी ने नहीं पढ़ा था एनसीईआरटी में, गौर भी किसी ने नहीं किया था, इसलिए एनसीईआरटी का कोई भी डेटा को इग्नोर नहीं करना है। अठारह सौ छप्पन से लेकर अठारह सौ तिरसठ, ठीक है। जब ये क्वेश्चन आया ना, मैंने भी गौर नहीं किया था, मैं हमेशा सात साल को हमेशा पढ़ाता था कि सेवन ईयर्स तक एक सेवन ईयर्स का एक्सपेरिमेंट चला था इस पीरियड में। लेकिन जब पहली बार एग्जाम में क्वेश्चन आई, ये भी पूछा जा सकता है, ये चीज उस समय ये चीज पता चला, बहुत कम बच्चों ने उस साल किया था ये क्वेश्चन। चलो question number seventy, viroids differ from viruses in having, viroids differ from viroid, अगर बात करते हैं वायरॉइड्स के बारे में, प्रोटीन कोट नहीं होते वहां पे, तो R N A molecules without protein coat. चलो next seventy one, MALT, sorry ये टाइपिंग मिस्टेक है, MALT, mucosal associated lymphoid tissue constitutes about, ये परसेंटेज तो बच्चे बच्चे को मालूम है, ये परसेंटेज, सॉरी सॉरी सॉरी, पहले कितने आ रहे हैं मार्क्स, कितने आ रहे हैं टू एटी में, टू एटी में मार्क्स कितने आ रहे हैं जल्दी से बताओ। सेवन स्टेज कंप्लीट हो चुका है, टू एटी में मार्क्स कितने आ रहे हैं आउट ऑफ टू एटी, जल्दी टू एटी में मार्क्स कितने आ रहे हैं जल्दी से बताओ।
मुकेश, श्रद्धा, विक्रम, अभिलाषा, शिखा, अभिषेक, जय भगवान, महावीर, निकिता, अंजलि, वर्गेश, अर्पण, कुलेश्वर, रियांसी, अभिषेक, हबीब, विनीत यादव, अनबेट, बताओ जल्दी से। दो सौ अस्सी आउट ऑफ दो सौ अस्सी, कई बच्चों के दो सौ सत्तर आ रहे हैं। Okay, two eighty by two eighty Shomi. Okay, कई बच्चों के हैं टू एटी बाई, जैसे सत्यम त्रिपाठी, अर्पण लाहा, ओमतेश, बहुत बढ़िया सत, और बहुत बच्चों के अंजलि त्रिपाठी के भी हैं, शोभा के भी हैं। चलो सही है, है ना। अभी और देखना है हमें, टोटल ट्वेंटी क्वेश्चंस और हैं। चलते हैं एट्थ स्टेज में। एट्थ स्टेज का पहला क्वेश्चन ये रहा, और फिफ्टी परसेंट तो सब लोग बता ही रहे थे तुम लोग, है ना, कि फिफ्टी परसेंट होता है पूरे। चलो next seventy two, which of the following is correctly matched for the product produced by them. अभी कुछ देर पहले मैंने नाम लिया था उस चैप्टर का, माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर, जहां से एक सवाल तो बनता ही बनता है, और उसमें भी खास है पेज नंबर एक सौ तिरासी। जल्दी से बताओ, बस हमारे सामने अठारह क्वेश्चन और हैं। सैक्रोमाइसिस सेरेवेशी के बारे में बात करते हैं, ईस्ट का नाम होता है, इथेनॉल प्रोडक्शन में मदद करते हैं। पेनिसिलियम नोटेटम एसिटिक एसिड यहां नहीं होगा, सबको मालूम है ये बात। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तिहत्तर, ये तो बच्चे बच्चे जानते हैं इसके बारे में, मतलब पूरी एनसीईआरटी की लाइन ही चेप दी एग्जामिनर ने कि which among the following are the smallest living cell known without a definite cell wall pathogenic to plants as well as animals can survive without oxygen. Can survive करता नहीं है, can survive जरूरत पड़ी तो करेंगे, can survive without oxygen तो माइको माइको माइकोप्लाज्मा। चौहत्तर, हॉर्स का ऑर्डर क्या है? हॉर्स का ऑर्डर क्या है? अगर तुम्हें ह्यूमन का ऑर्डर पता होगा कि ह्यूमन का ऑर्डर प्राइमेटा है, तो ये लगा सकते हो तुम प्रीफिक्स सफिक्स देखकर। क्या देखोगे? सफिक्स देखना चाहिए। और पेरिसोडैक्टाइला की बात करेंगे तो ये आ जाएगा, ए लगा हुआ है ना, हाँ, तो ये ऐसे लगा सकते हैं। ऐसे क्वेश्चन छोड़कर नहीं आते हैं, है ना, बेवकूफी समझी जाती है जब ऐसे क्वेश्चन छोड़कर आओगे ना तो जनता तुम्हें बेवकूफ समझेगी। Next seventy five, frog's heart when taken out of body continues to beat for some time. Select the best option for the following statements. चलो जल्दी से बताओ, जल्दी, हम्म <clears throat> जल्दी से बताओ सेवेंटी फाइव आंसर क्या जाएगा, जल्दी बताओ सेवेंटी फाइव का आंसर क्या जाएगा। हाँ सी एंड डी, बहुत बढ़िया, आंसर क्या जाएगा सी एंड डी। मायोजेनिक होता है, साथ में क्या होता है, ऑटो एक्साइटेबल होता है ये। चलो next question number seventy six, homozygous pure line in cattles can be obtained by. Homozygous, homozygous, जल्दी बताओ होमोजाइगस, टाइम कम है हमारे पास, जल्दी से। Mating of related individuals of same breed, इससे क्या होता है, homozygous pure line in cattles can be obtained. चलो next seventy seven, identify the wrong statement in context of heartwood. Heartwood से क्वेश्चन तो लगातार आ रहे हैं, हार्टवुड, सैपवुड, जल्दी बताओ।
हार्डवुड के रिस्पेक्ट में तुम्हें पता नहीं है तो it conducts waters and minerals efficiently, wrong statement है, क्योंकि हार्डवुड से फर्नीचर बनाते हैं और ये काम ऐसे हो जाएगा तो कैसे काम चलेगा, है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन अठहत्तर, ए पी सी पूछा गया है। A P C, anaphase promoting complex is a protein degradation machinery necessary for proper mitosis of animal cell. अगर कहते हैं ए पी सी ही डिफेक्टिव हो जाए तो क्या होगा? ए पी सी ही अगर डिफेक्टिव हो जाए तो क्या होगा? जल्दी बताओ। क्रोमोसोम क्या होगा? क्रोमोसोम, यहां पे एक ऑप्शन जाएगा सेग्रीगेटेड, है ना, सेग्रीगेटेड वो नहीं है यहां पर दे रखा, यही है आंसर है, ठीक है। यही तो काम करता है, क्योंकि एनाफेज में पोल पर जाना चाहिए और उसके लिए सेग्रीगेशन जरूरी है, तो क्रोमोसोम सेग्रीगेट हो ही नहीं पाएगा, सिंपल हो गया, बहुत बढ़िया। Next question number seventy nine, question number seventy nine बड़ा इजी सा क्वेश्चन है यार, जल्दी से लगाओ। Carbohydrate to form A T P, अगर तुम्हें ए टी पी बनानी है तो बताओ जल्दी से, ए टी पी अगर बनानी है, सब बच्चों के आंसर क्या आ रहे हैं? माइटोकॉन्ड्रिया, सिंपल सा सवाल। Next question number eighty, mycorrhiza किसके एग्जाम्पल हैं? इकोलॉजी का क्वेश्चन है। माइकोराइजा किसका है? म्यूचुअलिज्म का, तो mycorrhiza are the example of mutualism. Eighty one एक अच्छा सा क्वेश्चन था लोकोमोशन एंड मूवमेंट से, लोकोमोशन एंड मूवमेंट से, जल्दी से बताओ, लोकोमोशन एंड मूवमेंट से क्वेश्चन है। छोटू जल्दी बताओ, जल्दी, इजी सा क्वेश्चन है ये। हम्म question number eighty one, question number eighty one, तुमने अगर एन सी ई आर टी पढ़ा होगा तो एक्स पेयर और वाई पेयर तुमसे पूछा गया है, तो जल्दी से बता दो एक बार, लास्ट में मैं पूछूंगा तुमसे नाइंटी में टोटल कितने आ रहे हैं, three sixty out of three sixty, थोड़ा टाइम कम है हमारे पास। आंसर क्या होगा? D. X equal to twelve कर सकते हो, total twelve pair of ribs होते हैं ह्यूमंस में, सेवन पेयर ट्रू रिब्स होते हैं, बाकी दो पेयर फ्लोटिंग रिब्स होते हैं और बाकी जो बच्चे वो जुड़े हुए होते हैं कहीं ना कहीं। चलो नेक्स्ट एटी टू लगाओ जल्दी से, एटी टू क्या होगा? पोरीफेरा सबका फेवरेट, बोला गया spongocoel is lined with flagellated cell, उस फ्लैजिलेटेड सेल का नाम क्या है? बोलो जल्दी से। ऑस्क्यूला, ऑस्कुलम को बोला गया है, क्विनोसाइट्स में फ्लैजेला होता है। चलो बहुत बढ़िया। Next question number eighty three, which one of the following statement is not valid for aerosols? Chemistry में भी पढ़ते हैं ना एरोसोल, बायोलॉजी में तो कहीं चर्चा नहीं है, लेकिन पॉल्यूशन में पढ़ाया जाता है ये। Not valid for aerosols, जल्दी से बताओ। They cause increase agricultural productivity, ये वैलिड नहीं है ये चीज, एरोसोल्स का ये काम नहीं होता है। क्वेश्चन नंबर चौरासी, एक बेबी बॉय है जिसका उम्र है दो साल, प्ले स्कूल में उसको एडमिट करवाया गया है डेंटल चेकअप के लिए। डेंटिस्ट ने ऑब्जर्व किया उसके पास बीस दांत हैं, कौन से टीथ उसके पास एब्सेंट रहे होंगे?
I C P M M, incisor premolar, incisor canine premolar molar. कौन एब्सेंट रहा होगा? प्रीमोलर, तभी तो फॉर्मूला होता है ना उसमें, ये वाला फॉर्मूला होता है। Next eighty five, select the mismatch, select the mismatch. Cycas, Salvinia, Equisetum और पाइनस। जल्दी से, पाइनस क्या होता है? पाइनस मोनोइशियस के केस में आएगा, यहां पर दे रखा है डायोशियस, गलत है ये। Next eighty six, morphological nature of the edible part of the coconut is, morphological nature of edible part of the coconut is, क्या लग रहा है? मॉर्फोलॉजिकल नेचर कौन है, जल्दी से बताओ। अभी मैंने पूछा था शुरुआत में, endosperm, endosperm. Eighty seven, double fertilization is exhibited by, double fertilization is exhibited by algae, fungi, angiosperm. Angiosperm दो चीजें आती है ना, सिंगैमी प्लस ट्रिपल फ्यूजन नावशीन ने दिया था। Next eighty eight, spliceosomes are not found in the cells of, spliceosomes are not found in the cell of, prokaryote और यूकैरियोट के बेसिस पे इसको डिवाइड कर सकते हो। बैक्टीरिया में सेल्स नहीं देखने को मिलते हैं। आंसर क्या होगा? बैक्टीरिया। चलो नेक्स्ट, दो क्वेश्चन बच रखे हैं आखिरी में। Association of histone H one with a nucleosome indicates, क्या ये इंडिकेट कर रहा है? क्या ये इंडिकेट कर रहा है कि एच वन हिस्टोन जो है न्यूक्लियोसोम को इंडिकेट कर रहा है, तो ये किस चीज को इंडिकेट कर रहा है? जल्दी बताओ, क्या लग रहा है जल्दी। The D N A is condensed into a chromatin fiber. आज का आखिरी सवाल, question number ninety, question number ninety biosphere reserve से क्वेश्चन है, एन सी ई आर टी में नहीं है, ओल्ड एन सी ई आर टी में थी ये लाइन। अब तुमको बताना है थ्री सिक्सटी में कितने मार्क्स आ रहे हैं, थ्री सिक्सटी में कितने मार्क्स आ रहे हैं, जल्दी बताओ थ्री सिक्सटी में कितने मार्क्स आ रहे हैं। कोर जोन तो जाएगा ये आंसर, ठीक है। टोटल हमने नाइंटी क्वेश्चंस कर लिए हैं। अब बताओ जल्दी से थ्री सिक्सटी में कितने मार्क्स आ रहे हैं। three sixty out of three sixty आ रहे हैं क्या? ठीक है, ये आ रहे हैं तो बिल्कुल मजा आ गया आज के सेशन में, है ना। और ज्यादातर बच्चों के अच्छे मार्क्स आ रहे हैं यार, शानदार, ठीक है। इसके बाद तमोगना सर की क्लास है फोर पी एम से, ठीक है, बस स्टार्ट हो ही चुकी है। वहां केमिस्ट्री के लिए जल्दी से चले जाओ, केमिस्ट्री के लिए। फिर प्रतीक सर की इवनिंग में, तो let's challenge NEET twenty twenty ये जो सीरीज चल रहा है उसमें, ओके। तो ज्यादातर बच्चों के मार्क्स हैं वीरेंद्र, राकेश, राजेश, अर्चना, मानसी, प्रांजलि, सत्यम, निकिता, मंजूसा, कुलेश्वर, अंजलि, महावीर, संजना, मेघा, आर्यन, ठीक है। और जो भी बच्चे अनअकैडमी ज्वाइन करना चाहते हो ये कोड लगा लेना कुमार लाइव, और कुमार लाइव कोड अप्लाई करने के बाद मुझे इस नंबर पे स्क्रीनशॉट सेंड कर देना, six two zero nine four double one two eight zero, है ना। कुमार लाइव कोड लगाना, टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा, मेरा पर्सनल गाइडेंस मिलता रहेगा। वन ईयर या टू ईयर के लिए सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। ओके बच्चों, ओके बाय बाय। मार्क्स बड़े अच्छे हैं यार सबके, जैसे जो थ्री सिक्सटी जिन्होंने ऑब्टेन किया, जैसे सत्यम त्रिपाठी, अर्पण लाहा, रविकांत मौर्य, जीविशा जीवी, एपी, हर्षल कदम, जीविशा, बहुत शानदार, रविकांत, बहुत अच्छे मार्क्स आए हैं, ठीक है। हाँ, मेरी फिर पांच बजे क्लास है, ठीक है, मेरी क्लास फिर पांच बजे है, जिसमें मैं नब्बे क्वेश्चंस फ्रेश लेकर आ रहा हूं कंप्लीट बायोलॉजी का। ओके, कंप्लीट बायोलॉजी का। तमोगना सर की क्लास चल रही है, जल्दी से जाओ, जल्दी से जाओ बच्चों, फिर मिलते हैं हम लोग जल्दी। और ये कुमार लाइव कोड अप्लाई करना अगर तुम्हें वन ईयर या टू ईयर का सब्सक्रिप्शन लेना है इलेवंथ या ट्वेल्थ में, या तुम्हारे कोई भी भाई बहनों को लेना है तो, ठीक है। और ये मेरा नीचे कॉन्टैक्ट नंबर है, व्हाट्सएप पे डायरेक्ट सेंड कर सकते हो कोई भी डाउट वगैरह है तो मैं सब्सक्रिप्शन के रिगार्डिंग तो। ओके, तो ये दो हज़ार सत्रह का पेपर था जिसमें नब्बे क्वेश्चंस थे और ज्यादातर बच्चों ने अच्छे मार्क्स ऑब्टेन किए हैं, ठीक है। Okay, bye bye, thank you. Video को लाइक कर देना और शेयर कर देना, ठीक है, ठीक है, बाय बाय, thank you.